नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। एमसीक्यू से संबंधित आज के प्रश्न में हम देखते हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। पहला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी अपने ड्रोन के लिए कृषि ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली कंपनी बन गई है? चार ऑप्शंस हैं। Option A Garud aerospace, option B agri drone technology, option C crop fly technology, option D sky form technology. आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मतलब गरुड़ एरोस्पेस। अब हम इसकी व्याख्या करते हैं। अगर हम इसकी व्याख्या करें तो हम यहां पर यह पाते हैं, जैसा कि न्यूज़पेपर में आपको दिख रहा है कि चेन्नई स्थित स्टार्टअप गरुड़ एरोस्पेस अपनी कृषि ड्रोन के लिए सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली ड्रोन कंपनी बन गई है और सब्सिडी कृषि ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा देने के सरकार के प्रयासों का हिस्सा है, जिसकी घोषणा वित्त मंत्री ने जब बजट 2022-23 को प्रस्तुत किया गया था उस समय की थी। उसके अनुसार किसानों को फसलों का आकलन करने, भूमि रिकॉर्ड को डिजिटाइज करने के साथ-साथ कीटनाशकों और पोषक तत्वों का छिड़काव करने में मदद करने के लिए केंद्र किसान ड्रोन को बढ़ावा देगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। अगले प्रश्न में तरुण श्रेणी के लिए स्वीकृत ऋण की कुल राशि कितनी है? ऑप्शन ए 2 लाख से 8 लाख, ऑप्शन बी 50 लाख से 10 लाख, ऑप्शन सी 5 लाख से 10 लाख, ऑप्शन डी 50,000 तक। इसका अगर सही जवाब देखें तो वह है ऑप्शन सी, यानी कि 5 लाख से 10 लाख। अब हम देखते हैं इस प्रश्न की व्याख्या। अब जितने भी ऋणदाता हैं, जो डेटा आ रहे हैं उसके अनुसार जो भी ऋणदाता हैं वो व्यवसायों को संचालन को बढ़ाने में मदद करने के लिए जो मुद्रा योजना चलाई जा रही है उसके तहत 50,000 से 10 लाख श्रेणियों में ऋण की संख्या बढ़ाने पर विचार कर रहे हैं। और जो ऋण दिए गए हैं मुद्रा योजना के अंतर्गत, उसमें अगर हम देखें जो यह वर्गीकरण किया गया है मुद्रा योजना के अंतर्गत कि शिशु श्रेणी का ऋण, किशोर श्रेणी का ऋण और तरुण श्रेणी का ऋण, उसके अंतर्गत शिशु श्रेणी के ऋण जो 50,000 रुपए तक हैं उसमें वर्तमान में 83% तक ऋण आवंटित किए गए। वहीं किशोर श्रेणी के ऋण की अगर हम बात करें तो 50,000 से 5 लाख रुपए तक के ऋण की बात की जाती है इसमें, तो इसका 15% ऋण आवंटित किया गया इस श्रेणी में। और अगर तरुण की बात करें जो सीमा है 5 लाख से 10 लाख रुपए तक, तो वहां जो ऋण दिया गया वो 2% तक उसमें आवंटित किए गए हैं। तो ये अद्यतन डेटा है। और साथ ही साथ हमने यहां पर देख लिया कि मुद्रा योजना के तहत 3 वर्गीकरण है ऋण का, शिशु ऋण, किशोर और तरुण। वहीं अगर इस मुद्रा योजना के अंतर्गत ऋण देने में कौन सी संस्था महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, तो इसके अंतर्गत गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां, सूक्ष्म वित्त संस्थान मतलब एनबीएफसी, एमएफआई और छोटे वित्त बैंक मतलब स्मॉल फाइनेंस बैंक, ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्योंकि जैसा कि डेटा के अनुसार एनबीएफसी, एमएफआई अकेले शिशु श्रेणी का जो ऋण है उसका 30% ऋण आवंटित किया है।
अगर हम मुद्रा योजना की बात करें तो सरकार ने 2015 में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत छोटे सूक्ष्म उद्योगों की 10 लाख रुपए तक की ऋण सुविधाओं के विस्तार के उद्देश्य से की थी। और मुद्रा योजना विनिर्माण, व्यापार, सेवा क्षेत्रों और कृषि से संबंधित गतिविधियों में आय अर्जक गतिविधियों के लिए ऋण प्रदान करती है, मतलब इनकम को जनरेट करने के लिए ऋण प्रदान करती है। अगला सवाल कि क्षोभ मंडलीय उत्सर्जन निगरानी प्रदूषण, जिसको संक्षेप हम यहां पे कर रहे हैं टेम्पो, उपकरण के अनुप्रयोग क्या है? पहला, उत्तरी अमेरिका में वायु प्रदूषण पर नजर रखना, बी ब्लैक होल का अध्ययन, सी क्षोभ मंडल में प्रदूषण की निगरानी और डी गहरे अंतरिक्ष की वस्तुओं का अवलोकन करना। देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि उत्तरी अमेरिका में वायु प्रदूषक पर नजर रखना। इसकी व्याख्या अगर हम देखें तो सबसे पहले जो टेम्पो है उसका फुल फॉर्म देखते हैं। उसका फुल फॉर्म है tropospheric emission monitoring of pollution instrument. और अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने वायु प्रदूषण की स्थिति पर नजर रखने के लिए इस टेम्पो नाम के एक वायु गुणवत्ता मॉनिटर को लॉन्च किया है। वहीं नासा ने एक ऐसे उपकरण को लॉन्च किया जिसका नाम जो टेम्पो है, इसकी सहायता से अंतरिक्ष से ही हवा की गुणवत्ता का निरीक्षण करने के वैज्ञानिकों के तरीके में सुधार होगा। टेम्पो पहला अंतरिक्ष आधारित उपकरण है जो प्रमुख वायु प्रदूषकों की हर घंटे निगरानी करेगा। वहीं आगे जो आंकड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका की 40% से अधिक आबादी कण प्रदूषण या ओजोन के अस्वास्थ्यकर स्तर वाले क्षेत्रों में रहती है और वायु प्रदूषण अमेरिका में सालाना लगभग 60,000 लोगों के अकाल मृत्यु के लिए जिम्मेदार है। अगला प्रश्न यहां पर यह है कि चूड़ा प्रथा या नाता निम्न में से क्या है? ऑप्शन ए, यह शादी के बाद परिवारों के बीच उपहारों के आदान प्रदान को संदर्भित करता है। ऑप्शन बी, यह लड़की के बहनोई या अपने बहनोई या देवर द्वारा घर और गांव के भीतर एक महिला की गरिमा की बहाली को दर्शाता है। ऑप्शन सी, यह कस्टम में शामिल कानूनी औपचारिकताओं को दर्शाता है। और डी, यह ग्रामीण राजस्थान में युद्ध विधवाओं को प्रदान किए गए वित्तीय मुआवजे का प्रतिनिधित्व करता है। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, मतलब कि यह अपने बहनोई या देवर द्वारा घर और गांव के भीतर एक महिला की गरिमा की बहाली को दर्शाता है। अब अगर हम इसकी बात करें कि हमने इसकी चर्चा क्यों की, तो इसकी चर्चा इसलिए की गई है कि जो पुलवामा में शहीद हुए जो सैनिक हैं, जो उनकी विधवा हैं, तो उन विधवाओं का विवाह इस चूड़ा प्रथा या नाता के अंतर्गत उनके देवर के साथ कर दी गई है। अब यहाँ पर बात यह है कि सरकार के द्वारा जो इस विधवा को जो भी सहायता दी जा रही है वो इस विधवा को या उसके बच्चों को दी जाने की बात सरकार के द्वारा कही जा रही है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि चूड़ा प्रथा के कारण जो विधवा की शादी देवर के साथ हो रही है, तो विधवा जो है वो ये करे कि ये जो सरकारी सहायता है वो किसे मिले उसके जो पहले देवर और जो अब वर्तमान में पति है उसे मिले, और यहाँ पर ये कानूनी जो यहाँ पेंच फंस जा रहा है। जिस चूड़ा प्रथा या नाता की हमने बात की वह ग्रामीण राजस्थान में एक सामाजिक प्रथा है जहां एक महिला जिसने अपने पति को खो दिया वो अपने देवर या देवर के नाम पर शादी की चूड़ियां पहनती है और देवर को एक बदला हुआ जीवन साथी माना जाता है। और यह राजस्थान ही नहीं, साथ ही साथ ही हरियाणा के भी कुछ क्षेत्रों में यह प्रथा देखी जाती है। वहीं देवर से उम्मीद की जाती है वह घर और गांव के भीतर महिला की गरिमा को बहाल करे। साथ ही साथ जो सामाजिक प्रथाएं ये निर्धारित करती हैं कि महिला अपने देवर के साथ दाम्पत्य संबंध में बंधी और यदि वह विवाहित है तो उस देवर को या उस व्यक्ति को अपनी कानूनी पत्नी के साथ सुरारल संबंध बनाने रखने पड़ सकते हैं। अगर हम सुरारल संबंध की बात करें तो इसके अंतर्गत यह व्यवस्था है कि एक व्यक्ति की जो पत्नी है, अगर वह पत्नी इस स्थिति में नहीं है कि वह संतान को जन्म दे सके या पत्नी अगर मृत हो जाती है तो जो पत्नी की बहन है उसके साथ यह व्यक्ति संबंध बना सकता है या विवाह कर सकता है, उसे हम सुरारल संबंध कहते हैं। और ठीक अगर ये विपरीत स्थिति होती है तो उसे हम कहते हैं लेवीरेट मैरिज या विवाह। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन से राज्य वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम योजना के अंतर्गत आते हैं? Option A Assam, Meghalaya, Mizoram, option B Rajasthan, Jammu और कश्मीर और लद्दाख, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, ऑप्शन डी उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी कि उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम योजना के अंतर्गत आते हैं। अब इसकी अगर व्याख्या करें तो यहां पर यह है कि देश की उत्तरी सीमा पर जो गांव मौजूद है उन गांवों के विकास के लिए और वहां पर जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए केंद्रीय बजट 2022-23 में इस वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की शुरुआत की गई और यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है और इसकी अवधि 2025-26 तक है। वहीं इसके अंतर्गत अगर हम शामिल राज्यों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और लद्दाख के सीमावर्ती क्षेत्रों को यह योजना कवर करता है। और इस योजना के पहले चरण में छह गांव को कवर करने का लक्ष्य रखा है, जबकि अगर हम ओवरऑल कहें कितने गांव को कवर करने का इसमें लक्ष्य है तो उनतीस गांव को इसके अंतर्गत कवर करने का लक्ष्य है। और इसके अंतर्गत जिला प्रशासन ग्राम पंचायतों की मदद से वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान तैयार करेगा। साथ ही साथ यहां पर यह बात ध्यान देने की है कि जो सीमा क्षेत्र विकास कार्यक्रम है उसे और वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम उन दोनों को एक साथ नहीं मिलाया जाएगा या उसे ओवरलैप नहीं करेगा। और हमें हाल में ही पता है कि जो गृह मंत्री हैं अमित शाह, उन्होंने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को अरुणाचल प्रदेश में लॉन्च किया है। और यहाँ यह भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इस तरह अरुणाचल प्रदेश में जो वो वहाँ पर गए, उन्होंने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को जो लॉन्च किया तो चाइना ने उसका विरोध किया है। अब देखते हैं अगला प्रश्न कि लागत मुद्रास्फीति सूचकांक यानी कि कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स संक्षेप में CII में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? Option A long term capital gain, option B अल्पावधि पूंजीगत लाभ, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। अब अगर हम इसकी व्याख्या करें तो इसके अनुसार लागत मुद्रा स्फीति सूचकांक को आयकर अधिनियम 1961 के प्रावधानों के तहत हर साल अधिसूचित किया जाता है, नोटिफाइड किया जाता है। अब यह खबर में इसलिए है क्योंकि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की अधिसूचना के अनुसार आकलन वर्ष कौन सा 2024-25 के लिए लागू वित्तीय वर्ष मतलब 2023-24 के लिए लागत मुद्रास्फीति सूचकांक 348 निर्धारित किया गया है। वहीं अगर हम आगे देखें तो इस सूचकांक का उपयोग जो टैक्स पेयर्स हैं उनके द्वारा इन्फ्लेशन के प्रभाव को ध्यान में रखते हुए अचल संपत्ति, प्रतिभूतियों और आभूषणों की बिक्री से होने वाले दीर्घकालिक पूंजीगत लाभ की गणना के लिए किया जाता है। और जनरली जो दीर्घावधि पूंजीगत संपत्ति होती है उनको जो वित्तीय पुस्तक होते हैं उनकी मूल लागत पर दर्ज किया जाता है। तो इस प्रकार आज के MCQs में हमने कुल 6 प्रश्नों को देखा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं, फिर मिलते हैं नए प्रश्न के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.